कई लोग फास्ट फूट या बाहर के चाट बॉकोडे खाने के शुकीन होते हैं आपने भी कभी ना कभी ये सब चीजे तो जरूर ही खाई होगी आप तोर पर ये फूट आइटम रेडी या छोड़ने रेस्टोरेट पर मिलते हैं क्या आपने कभी नोटिस किया है कि इन सभी फूट आइटम में एक बात तो कोमन होती ही है और वो है लाल रग का कपड़ा जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुनो चाट सिकंजी वाले ठेले पर लाल रग का कपड़ा जरूर होता है जिससे फूट आइटम को ढगा जाता है लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आगिर सब ठेले वाले फूट आइटम को लाल रग के कपड़े से ही क्यो ढगते हैं काले या पीले रंग के कपड़े से क्यों नहीं बानते तो आईए दोस्तों, आज मैं इसके पीछे की वज़ा बताता हूँ आपको जानकर हैरानी होगी कि ठेले पर लाल रंग का इस्तमाल करने के पीछे की वज़ा पूरी तरह से विज्ञानिक सोच है दरसल लाल रंग काफी दूर से नजर आ जाता है इसके अलावा ये रंग काफी चटकीला होता है जिस पर लोगों का ध्यान बिल्कुल असानी से चला जाता है यही वज़े से कि फूड आइटम के ठेले पर लाल रंग का कपड़ा बांधा जाता है लाल रंग के कपड़े का इस्तिमाल फूड आइटम की तरफ लोगों का ध्यान खीचने के लिए तो होता ही है साथ ही अन्य कई महत्तव पूरण जगाओं पर भी लाल रंग का इस्तिमाल किया जाता है उधारण के लिए हर खत्रे के निशान को लाल रंग से ही बनाया जाता है जैसा कि आप जानते भी हैं इसकी वज़ा भी यही है कि ये दूर से लोगों को दिख जाता है और वो खत्रे के प्रति सत्तर्क हो जाता है